जय हिंद, मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPSC agriculture Pre-Exam के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो स्पेशल सेशन का ये पार्ट 23 है, अभी तक 22 वीडियोस हो चुकी हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। ये सेशन हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में रहने वाला है, तो सेशन के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। इस सेशन में, इस वीडियोज़ में हम टॉप 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं और उनसे जुड़े हुए कुछ अन्य पॉइंट्स का भी हम डिस्कशन करते हैं और लास्ट में क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में चर्चा करते हैं। ये सारा जो पैटर्न है आपकी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। तो जल्दी से इस वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए और इस वीडियो के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को हम। Question number one, the purpose of circular letter is, यानी गश्ती पत्र का उद्देश्य होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एक्सटेंशन का ये क्वेश्चन है, कम्युनिकेशन का, और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा टू सेंड टाइमली इंफॉर्मेशन, यानी कि जो सर्कुलर लेटर होता है उसका जो मुख्य उद्देश्य होता है कि कोई भी जो सूचना है, जो इन्फॉर्मेशन है, उसको हम समय पर दूसरी जगह पर भेज सकें, यानी उसको हम सेंड कर सकें टाइमली इंफॉर्मेशन। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो की। तो यहाँ पे बात हो रही है heart of biogas plant is, यानी बायोगैस प्लांट का हृदय कौन है या हृदय किसको हम बायोगैस प्लांट का हृदय कहते हैं। ये पूरी इस क्वेश्चन में बात हो रही है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डाइजेस्टर। तो याद रखिएगा, डाइजेस्टर को हार्ट ऑफ बायोगैस प्लांट भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की। Main causes for formation of saline and alkaline soil are, यानी सलाइन और क्षारीय मृदा या मिट्टी बनने का मुख्य कारण है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए और इसका जो आंसर होगा वो होगा arid climate, influence of sea water और इरिगेशन विथ सलाइन वाटर, यानी कि यहाँ पे आंसर होगा ऑल ऑफ दीज। इन सभी कारणों के कारण, इन सभी मेन कारण रहते हैं जिनके कारण सलाइन और अल्कलाइन मिट्टी यानी सोयल का फॉर्मेशन यानी निर्माण होता है। पहले वीडियोस में बताया था कि आप कैसे एएफओ के साथ-साथ नाबार्ड की भी तैयारी कर सकते हो। फ्री स्टडी मटेरियल जो ओलिव बोर्ड पर अवेलेबल है उसका पूरा फ़ायदा उठाइए, वहां जाकर टेस्ट दीजिए और नाबार्ड की फ्री ई बुक्स डाउनलोड कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी।
अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। बायोफर्टिलाइजर्स आर, यानी कि जैव उर्वरक होते हैं या हैं, तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होगा nitrogen fixer, phosphate solubiliser, organic matter decomposer, यानी कि यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ दीज। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए, जिसको आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो यहाँ पे बात हो रही है पोटैटो की प्लांटिंग डिस्टेंस के बारे में। तो क्वेश्चन है row to row distance for potato planting, यानी आलू की रोपाई के लिए कतार से कतार के बीच की दूरी होती है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 60 सेंटीमीटर। तो आपको याद रखना है कि जो रो टू रो डिस्टेंस होती है पोटैटो में वो 60 सेंटीमीटर रखते हैं। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छः की। तो यहाँ पे बात हो रही है if more and more capital and labour are applied to fix piece of land the system of cultivation is called, यानी यदि भूमि को एक निश्चित भाग पर खेती के लिए अधिक से अधिक पूंजी एवं श्रम का प्रयोग किया जाता है तो उस कृषि प्रणाली को कहा जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा इंटेंसिव कल्टीवेशन। इसकी जो क्वेश्चन की डेफिनेशन है उसी में इसका आंसर छिपा हुआ है। बात कर रहा था more and more capital and labour are applied to fix pieces of land, यानी कि एक निश्चित भूभाग में हम अधिक से अधिक श्रम को लगा रहे हैं और पूंजी को लगा रहे हैं, यानी कि एक फिक्स एरिया में हम बार-बार किसी फसल को उगा रहे हैं या खेती को कर रहे हैं, तो उस प्रणाली को हम क्या बोलेंगे, इंटेंसिव कल्टीवेशन, यानी कि सघन खेती, जो कि आपको याद रखना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सात की। यहाँ पे बात हो रही है the percentage of histone of the total protein of chromosome is around, यानी गुणसूत्र में कुल प्रोटीन का हिस्टोन प्रतिशत लगभग है। ये भी अच्छा प्रश्न है और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 85, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर आठ पे। यहाँ पे बात हो रही है for how many hours rainfall should not occur after application of contact herbicide, यानी संपर्क शाकनाशी के छिड़काव के बाद कितने घंटे तक वर्षा नहीं होनी चाहिए। अगर हम किसी फसल में, अ, संपर्क शाकनाशी का छिड़काव कर रहे हैं तो उसके छिड़काव के कितने घंटे बाद तक हमको वर्षा नहीं होनी चाहिए, ताकि जो हम एप्लीकेशन किए हैं कॉन्टैक्ट हर्बिसाइड को छिड़के हैं उसका पूर्ण रूप से प्रभाव देखने को मिले। ये इस क्वेश्चन में बात हो रही थी और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चौदह घंटे, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, अब यहाँ पे बात हो रही है बल्क डेंसिटी की, तो क्वेश्चन है addition of organic matter bulk density of soil is, यानी कि मृदा में कार्बनिक पदार्थ मिलाने से स्थूल घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बढ़ेगा, घटेगा कि परिवर्तित नहीं होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डिक्रीज, यानी कि अगर हम मिट्टी में ऑर्गेनिक पदार्थ मिला रहे हैं, उसको मिक्स कर रहे हैं, तो जो बल्क डेंसिटी होती है सॉइल की वो क्या होती है, वो डिक्रीज हो जाती है, वो कम हो जाती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई सारी परीक्षाओं में पूछा गया है, आपकी परीक्षा के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस की। यहाँ पे बात हो रही है mineral stability series given by, यानी खनिज स्थिरता श्रृंखला के द्वारा दी गई, जिनके द्वारा दी गई है उनका यहाँ पे नाम पूछा गया है और उनका जो नाम है वो है गोल्डरिच। तो याद रखिएगा गोल्डरिच के द्वारा मिनरल स्टेबिलिटी सीरीज को दिया गया था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। Paraquat is type of herbicide, यानी कि पैराक्वेट प्रकार का शाकनाशी है, किस प्रकार का ये शाकनाशी है, यानी हर्बिसाइड है, सेलेक्टिव, नॉन सेलेक्टिव। तो जानेंगे क्या होगा इसका सही आंसर। इसका जो आंसर होगा वो होगा नॉन सेलेक्टिव, यानी कि जो पैराक्वेट होता है, पैराक्वेट हर्बिसाइड जो है वो नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए, कई सारी परीक्षाओं में इसको पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की। Cyperus rotundus is propagated by, यानी साइप्रस रोटंडस को के द्वारा प्रसारित किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ट्यूबर्स, यानी कि साइप्रस रोटंडस को हम ट्यूबर्स के द्वारा प्रोपागेट हम उसको करते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह की। A weeding tool mostly used by small farmers is, यानी कि एक बीडिंग हथियार जिसको हम निंदाई गुड़ाई करने वाला हथियार भी बोल सकते हैं, जो अधिकतर छोटे किसानों के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है, उस औजार का, उस हथियार का हमको नाम बताना है। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका जो आंसर है आप सब लोग जानते हैं, आंसर होगा हैंड हो। हैंड हो जो है वो सबसे ज़्यादा किसानों के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसको हम खुरपा या खुरपी भी हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौदह की हम बात करेंगे। तो यहाँ पे बात हो रही है liquid used in minimum thermometer, यानी कि मिनिमम थर्मामीटर में कौन से द्रव का प्रयोग किया जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो आंसर होगा वो होगा एल्कोहल। हाँ जी हाँ, आपको याद रखना है एल्कोहल, जबकि पहले ही ऑप्शन में उन्होंने मर्क्यूरी को देके रखा है, यानी पारे को देके रखा है, जबकि यहाँ पे बात कर रहा है मिनिमम थर्मामीटर, तो मिनिमम थर्मामीटर में जो लिक्विड यूज्ड करते हैं वो होता है एल्कोहल।
जो आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। तो यहाँ पे बात हो रही है in which pulse crop the first hybrid was developed, यानी इनमें से कौन सी दलहनी फसल की पहली बार संकर किस्म को विकसित किया गया था, उस फसल का हमको यहाँ पे नाम बताना है। तो आंसर है रेड ग्राम, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह की। बोटेनिकली सोयाबीन है, यानी कि वानस्पतिक रूप से अगर हम बात करें तो सोयाबीन एक जो फसल है वो ऑयल सीड क्रॉप है या पल्सेस क्रॉप है या फिर लेग्यूम की एक फसल है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपकी परीक्षा के लिए और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लेग्यूम क्रॉप। बॉटेनिकली जो सोयाबीन होता है वो एक लेग्यूम क्रॉप है, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की। The central bank of India, यानी कि भारत की सेंट्रल बैंक कौन सी है जिसको हमको बताना है। तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो आंसर होगा वो होगा आरबीआई। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये हमारे भारत की सेंट्रल बैंक कहलाती है, जो कि आपको याद रखना है। फिर आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर अठारह की। तो यहाँ पे बात हो रही है nematode body is made up of, यानी कि नेमाटोड को हम हिंदी में बोलते हैं सूत्रकृमि, तो सूत्रकृमि का शरीर का बना होता है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा प्रोटीन। तो आपको याद रखना है, आपकी परीक्षा के लिए इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है या इनको हम नेमाटोड कहते हैं या हम सूत्रकृमि हम इनको बोलते हैं, तो जो सूत्रकृमि होते हैं, जो नेमाटोड होते हैं, उनका जो शरीर होता है, उनका जो बॉडी होता है वो प्रोटीन से मिलकर बना होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है ये, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। अल्ब्यूगो कैंडिडा इज, यानी कि अल्ब्यूगो कैंडिडा एक है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और जानेंगे क्या होगा इसका सही आंसर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑब्लिगेट पैरासाइट। तो ये आपको याद रखना है कि जो अल्बिगो कैंडिडा है ये एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 20 की। तो यहाँ पे बात हो रही है क्वेश्चन नंबर 20 में कि the commission for agricultural cost and prices was set up in, यानी कि कृषि लागत और मूल्य आयोग में अस्तित्व में आया। तो ये पूरे इस क्वेश्चन में ये बात हो रही है कि इसको हम शॉर्ट में बोलते हैं सी ए सी पी। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि सी ए सी पी से एम एस पी से एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में, सारी परीक्षा में पूछा जाता है, तो आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको शॉर्ट में हम सी ए सी पी भी कहते हैं। कई बार सी ए सी पी का पूरा नाम पूछ लिया जाता है कुछ परीक्षाओं में, तो आपको इसका पूरा नाम याद रखना है, commission for agricultural cost and prices, इसका ये पूरा नाम है। तो अगर हम हिंदी में बात करेंगे तो बात होगी कृषि लागत और मूल्य आयोग। पहले ये एपीसी था, एग्रीकल्चर प्राइस कमीशन था इसका पहले नाम, बाद में फिर इसको सीएसीपी कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन में सीएसीपी की बात हो रही है, तो जानते हैं क्या होगा इसका सही आंसर। तो यहाँ पे जो आंसर होगा इसका सही आंसर सॉरी होगा जनवरी 1965, जो कि आपको याद रखना है कि सीएसीपी जो है जनवरी 1965 में अस्तित्व में आई थी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बन सकता है आपकी परीक्षा के लिए, जो कि आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे आज के प्रश्न की, यानी कि क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। इससे पहले प्रीवियस वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, उसका सही आंसर बता देते हैं। क्वेश्चन था ओलेरीकल्चर जो है वो किस वर्ड से या किस लैंग्वेज से मिलकर बना होता है, तो आपको याद रखना है ओलेरीकल्चर जो है वो लेटिन भाषा से, यानी कि लेटिन शब्द से ये बना हुआ है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा लेटिन। तो आपको एक पॉइंट और याद रखना है, जितने भी वर्ड हैं जिनके नाम के पीछे कल्चर आता है, यानी कि C U L T U R E culture word आता है, वो सभी जो वर्ड होते हैं, यानी वो भाषा की अगर हम बात करें तो वो लेटिन लैंग्वेज से लिए जाते हैं, लेटिन भाषा से मिलकर बने होते हैं, लेटिन शब्द से मिलकर बने होते हैं। और जिनके भी पीछे L O G Y logy word आता है तो वो ग्रीक वर्ड से होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये पॉइंट पसंद आया होगा और आपको क्लियर भी हुआ होगा। अब हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। क्वेश्चन है Nostoc is an example of. Nostoc एक उदाहरण है अलगी का, फंजाई का, बैक्टीरिया का या फिर वायरस का। ये चार ऑप्शन में से कोई एक सही आंसर है जिसका जवाब आपको कमेंट में बताना है, और इसका जो सही आंसर होगा फिर हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो गाइज ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप अभी तक Agri Mantra चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही चाहें तो Agri mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।